नमस्कार साथियों, आज हम पशुधन सहायक के लिए साइटोलॉजी में कुछ कोशिकांग पढ़ेंगे, कुछ सेल ऑर्गेनेल्स पढ़ेंगे। पहला हम पढ़ लेते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटो नाम से पता चलता है, माइटो, माइटो का मतलब होता है सूत्र या थ्रेड यानी धागा। और कॉन्ड्रिया जो वर्ड है, कॉन्ड्रिया शब्द का मतलब होता है ग्रेन्यूल्स। ग्रेन्यूल्स मतलब कणिकाएं, कणिका, यानी इस कोशिकांग को सूत्र कणिका भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सूत्र कणिका भी कहते हैं, सूत्र कणिका। माइटोकॉन्ड्रिया को सूत्र कणिका भी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को सबसे पहले देखा किसने? देखा फ्लेमिंग ने देखा था, फ्लेमिंग नामक वैज्ञानिक ने देखा था। और फ्लेमिंग ने इसे फिला कहा। क्या कहा? फिला। धागे की तरह या रेशेनुमा जो संरचना होती है उसको कहते हैं फिला। फ्लेमिंग ने देखा और फ्लेमिंग ने क्या कहा? इसे फिला कहा। आल्टमान, आल्टमान नामक वैज्ञानिक ने इसकी खोज की। तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज का श्रेय दिया जाता है आल्टमान को, देखने का श्रेय दिया जाता है फ्लेमिंग को। और आल्टमान ने इसकी खोज करके इसका नाम दिया था बायोप्लास्ट, बायोप्लास्ट नाम दिया था। इसके बाद जो वास्तविक नामकरण है इसका, माइटोकॉन्ड्रिया नामकरण है, वो दिया था सी बेंडा ने। सी बेंडा ने इसका वास्तविक नामकरण यानी आज की तारीख में जिसे हम, जिस कोशिकांग को हम माइटोकॉन्ड्रिया नाम से जानते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया, माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया। सी बेंडा ने इसका वास्तविक नामकरण यानी माइटोकॉन्ड्रिया किया। तो ये थोड़ा सा इतिहास है इसका। देखा फ्लेमिंग ने, अल्टमान को इसकी खोज का श्रेय दिया जाता है। अल्टमान ने इसे बायोप्लास्ट कहा था। सी बेंडा, सी बेंडा ने इसका माइटोकॉन्ड्रिया नामकरण किया। माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना हम देखते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया इस प्रकार से छड़नुमा भी हो सकता है, गोलाकार भी हो सकता है, बेलनाकार भी हो सकता है, इस कई संरचनाओं में पाया जाता है, लेकिन मुख्यतया जो इसकी आम संरचना है, जनरल स्ट्रक्चर है, वो ये होती है। दो झिल्लियों से घिरा हुआ कोशिकांग है, जिसमें बाह्य झिल्ली, ये वाली बाह्य झिल्ली तो क्या होती है, चिकनी होती है। बाह्य झिल्ली की बाह्य सतह क्या होती है, चिकनी। ये झिल्ली जो होती है, ये ये आंतरिक झिल्ली होती है, आंतरिक झिल्ली। आंतरिक झिल्ली जो है इसकी, आंतरिक झिल्ली पर इस प्रकार से अंगुली नुमा कुछ संरचनाएँ बन जाती है, अथवा हम ये कह सकते हैं कि बाह्य झिल्ली तो सपाट होती है, आंतरिक झिल्ली अंगुली नुमा प्रवर्धों में बदल जाती है। और ये अंगुली नुमा संरचनाएँ कहलाती हैं क्रिस्टी। ये अंगुली नुमा संरचनाएँ कहलाती हैं क्रिस्टी। दो झिल्लियाँ पाई जाती है माइटोकॉन्ड्रिया में, दोहरी झिल्ली से परिबद्ध कोशिकांग है, डबल मेम्ब्रेन सेल ऑर्गेनेल है। आंतरिक झिल्ली पर अंगुली नुमा कुछ संरचनाएँ बन जाती हैं, अंगुली नुमा संरचनाओं में बटी हुई होती है, इन संरचनाओं को क्रिस्टी कहते हैं। इन क्रिस्टी की, इन क्रिस्टी की आंतरिक सतह पर इस तरह से टेनिस के रैकेट जैसे कण लगे रहते हैं, टेनिस का रैकेट। इन कणों को, इन कणों को कहा जाता है ऑक्सीसोम। क्या कहा जाता है? ऑक्सीसोम, अथवा ऑक्सीसोम का दूसरा नाम है F1 कण, F1 कण। दोनों झिल्लियों के बीच का जो स्थान है ये कहलाता है पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। ये वाला स्थान पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस, दोनों झिल्लियों के बीच का जो बाहरी जो जगह होती है इसको बोलते हैं पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। मध्य वाली जो जगह है इसे कहते हैं मैट्रिक्स, माइटोकॉन्ड्रिया का मैट्रिक्स। और इस मैट्रिक्स में क्रेब्स चक्र के एंजाइम पाए जाते हैं। यहाँ पर कौन सा चक्र संपन्न होता है? क्रेब्स चक्र संपन्न होता है, क्रेब्स चक्र संपन्न होता है। आंतरिक झिल्ली की बाह्य सतह पर कुछ इस तरह से वृंतविहीन कण लगे रहते हैं, इस तरह से वृंतहीन कण पाए जाते हैं। इन वृंतहीन कण यानी बिना सहारे के दानेदार इस प्रकार से कण पाए जाते हैं। इन कणों को क्या कहते हैं? पार्सन की, पार्सन की इकाइयां कहते हैं।
यूनिट्स ऑफ़ पार्सन या सब यूनिट्स ऑफ़ पार्सन। तो इस प्रकार माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना होती है, माइटोकॉन्ड्रिया की स्ट्रक्चर होती है, दोहरी झिल्ली से परिबद्ध कोशिकाएँ है, दोनों झिल्लियों के बीच की जगह पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस कहलाती है, आंतरिक झिल्ली अंगुली नुमा संरचनाओं में बदल जाती है, जिसे क्रिस्टी कहते हैं। आंतरिक झिल्ली की आंतरिक सतह पर टेनिस रैकेट जैसे कण लगे रहते हैं, जिन्हें F1 कण या ऑक्सीसोम कहते हैं। आंतरिक झिल्ली की बाह्य सतह पर वृंत विहीन कण लगे रहते हैं, जिन्हें पार्सन की इकाइयाँ कहते हैं। सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया को देखा फ्लेमिंग ने, नामकरण किसने किया? बेंडा ने, और खोज का श्रेय अल्टमान को दिया जाता है। अल्टमान ने इसे बायोप्लास्ट कहा था। चूँकि कई वैज्ञानिकों ने इस कोशिकांग के कई नाम दिए थे, इसके बाद में जो फाइनल नामकरण जो है बेंडा का ही था। आगे हम इसमें बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में, तो माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकांग कोशिका में कोशिका कहलाता है, कोशिका में कोशिका, अर्थात cell within cell, cell within cell. कोशिका में कोशिका क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में खुद का अपना, खुद का अपना क्या पाया जाता है? खुद का अपना डीएनए पाया जाता है, वृत्ताकार डीएनए पाया जाता है, वृत्ताकार डीएनए। आनुवंशिक पदार्थ पाया जाता है खुद का स्वयं का अपना। माइटोकॉन्ड्रिया में खुद का राइबोसोम पाया जाता है। राइबोसोम कौन कौन से पाए जाते हैं? जैसे बात करें स्तनधारियों में, तो स्तनधारियों की कोशिकाओं के माइटोकॉन्ड्रिया में 55 एस प्रकार का राइबोसोम होता है। और यूकैरियोटिक की बात करें तो यूकैरियोटिक कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर 70 एस यानी 70 एस प्रकार का राइबोसोम होता है। राइबोसोम का कार्य होता है प्रोटीन संश्लेषण, यानी खुद का वृत्ताकार डीएनए, खुद का राइबोसोम हो गया। माइटोकॉन्ड्रिया खुद ऊर्जा का उत्पादन करता है, ऊर्जा का उत्पादन करता है, यानी कोशिका का क्या कहलाता है? शक्ति गृह कहलाता है, एनर्जी का प्रोडक्शन होता है इसके अंदर खुद में। तो इस प्रकार से खुद खुद की को आनुवांशिकी में योगदान है, खुद का प्रोटीन संश्लेषण का स्थान है, खुद का ऊर्जा का उत्पादन का कार्य है। इन सभी कारणों से माइटोकॉन्ड्रिया को अर्ध स्वायत्त कोशिकांग कहा जाता है, semi autonomous, semi autonomous cell organelle, यानी अर्ध स्वायत्त, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग।
तो कौन सा कोशिकांग अर्धस्वायत्त है? माइटोकॉन्ड्रिया। इसीलिए इसे कोशिका में कोशिका कहा जाता है। शुरुआती अवस्था में जो प्रोकैरियोटिक कोशिका का निर्माण बताया जाता है वो माइटोकॉन्ड्रिया से ही हुआ है। इस प्रकार बताया जाता है जैव विकास में, जीव विकास में, यानी कोशिका के अंदर कोशिका है, ठीक है। दूसरा हो गया ये सेमी ऑटोनोमस ऑर्गन है, यानी खुद अधिकांश क्रियाएं खुद की खुद में संपन्न कर लेता है, इसलिए इसको सेमी ऑटोनोमस ऑर्गन या अर्ध स्वायत्त कोशिकांग कहते हैं। अर्ध स्वायत्त का मतलब जिस पर आधा नियंत्रण खुद का हो, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग कहते हैं। अब हम बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया क्या क्या करता है, माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ कहाँ ज्यादा पाया जाता है? तो जैसे हृदय की पेशियां, हृदय की पेशियां, हृदय की पेशियां कैसी होती है? रेखित एवं अनैच्छिक पेशियां होती हैं, हैं? कीटों की या पक्षियों की उड़न पेशियां, पक्षियों की उड़न पेशियां, उड़न पेशियां। अथवा हम बात करें जो पेशियां लगातार काम में आती है या जो ऊतक लगातार ऊर्जा प्रदान करते हैं, जैसे भूरा वसीय ऊतक, भूरा वसीय ऊतक यानी brown adipose tissue, brown adipose tissue, पेशियां मसल्स जो लगातार वर्क करती हैं उन पेशियों में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या ज्यादा हो जाती है। और इन पेश इन पेशियों में, इन मसल्स में कौन से तंतु पाए जाते हैं? लाल पेशी तंतु, लाल पेशी तंतु। लाल पेशी तंतुओं में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या अधिक होती है, माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या अधिक होती है रेड मसल फाइबर्स में। चूंकि माइटोकॉन्ड्रिया का काम होता है ऊर्जा का उत्पादन करना, तो इन पेशियों में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या और इस ऊतक में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या ज्यादा होती है। चूंकि भूरा वसीय ऊतक है, श्वेत वसीय ऊतक से अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पादन करता है। नवजात पशुओं में या नवजात जीवों में ये ब्राउन एडिपोज टिश्यू पाया जाता है, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा होते हैं, ज्यादा एनर्जी प्रोडक्शन करता है। इसीलिए देखा होगा आपने छोटे बच्चों को ठंड इसी माइटोकॉन्ड्रिया या ब्राउन एडिपोज टिश्यू के कारण नहीं लगती। या फिर कई बार देखते हैं हम कि जो शिशु होता है उसको बिल्कुल ऐसे झाड़ियों में फेंक जाते हैं, तो जो उसके शरीर की जो एनर्जी है उसको कहाँ से मिल रही है? ब्राउन एडिपोज टिश्यू से मिल रही है, जिससे वो ठंड से काफी समय तक उसकी रक्षा कर सकती है। माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया को क्या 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 उपनाम दिए गए हैं? एक तो कोशिका का शक्ति गृह कहते हैं इसे, यानी कोशिका का क्या कहते हैं इसे? पावर हाउस कहते हैं, शक्ति गृह कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका की बैटरी कहलाता है, कोशिका को ऊर्जा दे रहा है इसलिए कोशिका की क्या कहलाता है? बैटरी, कोशिका की बैटरी कहलाता है।
माइटोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा का उत्पादन होता है, कोशिका का सबसे सक्रिय कोशिकांग है। माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का सबसे व्यस्त, सबसे बिज़ी, सबसे व्यस्त एवं सबसे सक्रिय, most busy and most active सक्रिय कोशिकांग है। सबसे बिज़ी यानी सबसे व्यस्त और सबसे सक्रिय कोशिकांग है। माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया ऑक्सी श्वसन या श्वसन में सहायता करता है, श्वसन में सहायता करता है। माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाने वाले, माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाने वाले, माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाने वाले राइबोसोम को माइटोराइबोसोम कहते हैं, माइटोराइबोसोम कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया में स्व प्रतिकृतिकरण यानी सेल्फ रेप्लिकेशन का गुण पाया जाता है। सेल्फ रेप्लिकेशन यानी खुद से खुद की कॉपी तैयार करना। माइटोकॉन्ड्रिया में स्व प्रतिकृतिकरण ये गुण डीएनए में भी पाया जाता है। डीएनए में भी, डीएनए में भी अपनी कॉपी खुद को खुद तैयार करने की क्षमता होती है। डीएनए के द्वारा डीएनए का निर्माण रेप्लिकेशन या प्रतिकृतिकरण कहलाता है। तो स्वयं प्रतिकृतिकरण का गुण किसमें पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। अर्थात माइटोकॉन्ड्रिया दूसरे माइटोकॉन्ड्रिया का निर्माण खुद ही कर लेता है, माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में एक लक्षण, एक गुण और पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में एक गुण और पाया जाता है जिसे कहते हैं हम मात्रक वंशागति। मात्रक वंशागति, जो केंद्रक के अंदर जो डीएनए है उस डीएनए के द्वारा लक्षणों को अगली पीढ़ी में पहुँचाने के अलावा अन्य जगह, अन्य जगह से कोशिका की आनुवांशिकी हो, अन्य जगह से लक्षणों को पहुँचाया जाए अगली पीढ़ी में, तो उसे कहते हैं मात्रक वंशागति। और मात्रक वंशागति के लिए जो फेमस कोशिकांग कौन सा है? माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया मात्रक वंशागति में सहायक है। माइटोकॉन्ड्रिया मात्रक वंशागति में सहायक है। माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया सर्वाधिक उपापचय उपापचय का कार्य करता है कार्य करता है। माइटोकॉन्ड्रिया मेटाबॉलिक एक्टिविटी या उपापचय क्रियाओं का कार्य करता है। एक कोशिका में सारे माइटोकॉन्ड्रिया को मिला करके क्या कहते हैं? कॉन्ड्रियोम। एक कोशिका के सभी माइटोकॉन्ड्रिया को, सभी माइटोकॉन्ड्रिया को कॉन्ड्रियोम कहते हैं, कॉन्ड्रियोम कहते हैं, कॉन्ड्रियोम कहते हैं। तो ये बात हुई माइटोकॉन्ड्रिया की। माइटोकॉन्ड्रिया को वापस रिवाइज करा रहा हूं। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति ग्रह कहते हैं। ये सबसे व्यस्त एवं सबसे सक्रिय कोशिकांग है। माइटोकॉन्ड्रिया को सबसे पहले देखा किसने? फ्लेमिंग ने। नामकरण किसने किया? सी बेंडा ने। और खोज का श्रेय दिया जाता है आल्टमान को। आल्टमान ने इसे बायोप्लास्ट भी कहा था। आल्टमान ने इसका अन्य नाम क्या रखा? बायोप्लास्ट। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका में कोशिका क्यों कहते हैं? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में खुद में कई क्षमताएं होती हैं, जैसे खुद का डीएनए पाया जाता है, खुद में एनर्जी प्रोडक्शन होता है, खुद माइटोकॉन्ड्रिया खुद की खुद कॉपी बना लेता है, खुद का अपना राइबोसोम या प्रोटीन संश्लेषण का स्थान है। इन कारणों से इसे कोशिका में कोशिका अथवा अर्धस्वायत्तशासी कोशिकांग कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया दोहरी झिल्ली से परिबद्ध कोशिकांग है। माइटोकॉन्ड्रिया की बाहरी झिल्ली तो सपाट और चिकनी होती है, आंतरिक झिल्ली पर अंगुलीनुमा संरचनाएं पाई जाती है जिन्हें क्रिस्टी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जिन पेशियों में या जिन ऊतकों में ज्यादा पाया जाता है जहां पर ऊर्जा का उत्पादन अधिक आवश्यक है, जो सबसे ज्यादा क्रिया करने वाली पेशियां हैं या जिन पेशियों में लगातार संकुचन, जैसे हृदय की पेशी है, हृदय की पेशियों में लाल पेशी तंतु पाए जाते हैं, red muscle fibres. Red muscle fibres में कभी भी थकावट नहीं आती, उनमें कभी भी लैक्टिक अम्ल का निर्माण नहीं होता। लाल पेशी तंतु बिना थके लगातार कार्य करते हैं क्योंकि उनमें माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा पाए जाते हैं। जैसे पक्षी उड़ने लगा तो एक बार उड़ना शुरू कर दिया तो वो अपनी मंजिल तक पहुंचने तक वो लगातार उड़ता रहेगा, अर्थात उसकी पेशियां लगातार कार्य करेंगी। जो हृदय है, हृदय भ्रूणावस्था से या फीटस की स्टेज से धड़कना शुरू करता है और मृत्यु तक लगातार धड़कता है, अर्थात हृदय की जो पेशियां होती हैं उनमें लाल पेशी तंतु पाए जाते हैं। लाल पेशी तंतु में माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा पाए जाते हैं। भूरा वसीय ऊतक जो होता है, ब्राउन एडिपोज टिश्यू, जो कुछ शीत निष्क्रियता दर्शाने वाले जीवों में पाया जाता है। शीत निष्क्रियता दर्शाने वाले जीव जैसे गिलहरी है, जो सर्दियों में गायब हो जाते हैं, बिलों में घुस जाते हैं, उनमें भूरा वसीय ऊतक ज्यादा पाया जाता है जो उनके शरीर की सुरक्षा करता है। और नवजात शिशु में, नवजात जानवरों में जो ठंड से बचाने वाला ऊतक है वो भूरा वसीय ऊतक है, क्योंकि भूरे वसीय ऊतक से में माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा उत्पादन करते हैं जिससे उनके शरीर का टेम्परेचर मेंटेन रहता है। तो ये हमने पढ़ा माइटोकॉन्ड्रिया।
अगला कोशिकांग हम पढ़ते हैं राइबोसोम। राइबोसोम खोज किसने की? खोज की इसकी पैलेडे ने। पैलेडे ने इसकी खोज की थी, इसलिए इन्हें राइबोसोम को क्या कहते हैं? पैलेडे कण कहते हैं, पैलेडे पार्टिकल्स कहते हैं। राइबोसोम को पैलेडे कण क्यों कहते हैं? क्योंकि पैलेडे कई किताबों में आपको क्लाडे मिल जाएगा, पैलेडे ने इनकी खोज की थी और पैलेडे कण इनको कहा जाता है, पैलेडे पार्टिकल्स। राइबोसोम कोशिका का कोशिका का सबसे छोटा कोशिकांग है। कैसा कोशिकांग है? सबसे छोटा, स्मॉलेस्ट सेल ऑर्गेनेल, सबसे छोटा कोशिकांग है। और ये राइबोसोम क्या कहलाता है? कोशिकांग में कोशिकांग भी कहलाता है। क्या कहलाता है? कोशिकांग में कोशिकांग, कोशिकांग में कोशिकांग। क्यों कहलाता है कोशिकांग में कोशिकांग? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया अपने आप में एक कोशिकांग है और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर राइबोसोम पाया जाता है, यानी कोशिकांग में कोशिकांग, तो cell organelle within cell organelle, इसलिए माइटो इसको राइबोसोम को कोशिकांग में कोशिकांग कहते हैं, कोशिकांग में कोशिकांग कहते हैं। जो राइबोसोम होता है इतना छोटा होता है कि इसकी जो मापने की इकाई, इसकी जो आकृति है, इसका आकार है, साइज है, इसको मापन के लिए, मापन के लिए कौन सी इकाई काम में लेते हैं? स्वेडबर्ग इकाई काम में लेते हैं, स्वेडबर्ग, स्वेडबर्ग इकाई। और स्वेडबर्ग इकाई के कारण इसका सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट देखा जाता है, जिसे एस से व्यक्त करते हैं, एस से व्यक्त करते हैं। उदाहरण जैसे प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में किस प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है? सत्तर एस प्रकार का, सेवेंटी एस प्रकार का। जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अस्सी एस, एट्टी एस प्रकार का, एस का मतलब है स्वेडबर्ग। यूकैरियोटिक में अस्सी एस, प्रोकैरियोटिक में सत्तर एस। राइबोसोम की जो मापन किया जाता है स्वेडबर्ग इकाई में किया जाता है। कोशिकांग में कोशिकांग कहते हैं इसको, सबसे छोटा कोशिकांग है, इसको पैलेडे कण भी कहते हैं। राइबोसोम की जो इकाइयां हैं, दो उपइकाइयां इस तरह से जुड़ी हुई होती हैं, इस तरह से जुड़ी हुई होती है। एक उपइकाई छोटी होती है, दूसरी उपइकाई बड़ी होती है, जो कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका, कौन सी? खुरदरी वाली। चूंकि खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर राइबोसोम इस प्रकार से दानेदार रूप में लगे हुए होते हैं। मैंने यहां पर इस, इस राइबोसोम को बड़ा करके दिखाया है इस प्रकार से।
तो ये राइबोसोम कौन सी प्रोटीन की सहायता से लगे रहते हैं? यहाँ पर एक प्रोटीन पाई जाती है जिस प्रोटीन को कहते हैं राइबोफेरिन। राइबोफेरिन। राइबोफेरिन प्रोटीन के कारण ये चिपके हुए होते हैं राइबोसोम ईआर से। तो जिस ईआर जो, जिस अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर राइबोसोम पाए जाते हैं उसे खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका या रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। जिस अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं उसे चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका या S E R smooth endoplasmic reticulum कहते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर क्या है, दानेदार रूप में राइबोसोम लगे हुए हैं। राइबोसोम राइबोफेरिन प्रोटीन की सहायता से क्या है, इस ई आर से चिपके हुए होते हैं। राइबोसोम की दोनों उपइकाइयां आपस में जुड़ी हुई होती हैं और इन उपइकाइयों को आपस में जोड़ने के लिए मैग्नीशियम आयन आवश्यक होता है। मैग्नीशियम आयन की सांद्रता जब 0.01 से कम हो जाती है, एक मोलर से कम हो जाती है, 0.001 मोलर से कम हो जाती है, तो दोनों उपइकाइयां क्या है, अलग अलग हो जाती है। और जब ये सांद्रता, जब ये सांद्रता इससे ज्यादा हो जाती है, किससे ज्यादा, 0.01 मोलर से ज्यादा हो जाती है, तो बहुत सारे राइबोसोम आपस में इस तरह से चिपक जाते हैं, बहुत सारी उपइकाइयां आपस में चिपक जाती है, जिसे कहते हैं पॉलीराइबोसोम। पॉलीराइबोसोम, पॉलीराइबोसोम। अर्थात 0.001 मोलर से कम मैग्नीशियम आयन की सांद्रता होने पर दोनों उपइकाइयां अलग-अलग हो जाती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि मैग्नीशियम आयन की सांद्रता से ये दोनों उपइकाइयां आपस में जुड़ी हुई होती हैं। <clears throat> अगर सांद्रता इसकी ज़्यादा हो जाती है, 0.01 मोलर से ज़्यादा हो जाती है मैग्नीशियम आयन की सांद्रता, तो बहुत सारे राइबोसोम आपस में चिपक करके गुच्छा बना लेते हैं और इस गुच्छे को कहते हैं पॉलीराइबोसोम। दोनों उपइकाइयां, जैसे हम बात करें, ये मानो कि ये प्रोकैरियोटिक वाला राइबोसोम है, ये यूकैरियोटिक राइबोसोम है। प्रोकैरियोटिक राइबोसोम मैंने अभी बताया था कि ये 70 एस प्रकार का होता है, ये 80 एस प्रकार का होता है। दोनों इकाइयां किस किस प्रकार से डिवाइड होती हैं? ये 70 एस में जो दोनों उपइकाइयां होती हैं, बड़ी उपइकाई होती है 50 एस, प्रोकैरियोटिक में छोटी उपइकाई होती है 30 एस, 50 एस और 30 एस। और जो यूकैरियोटिक है उसमें 80 एस है, 80 एस के दो जो दो उपइकाइयां होती है 60 एस और 40 एस होती हैं। क्लियर है? तो राइबोसोम सबसे छोटा कोशिकांग है, यह प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करता है। किसका कार्य करता है? प्रोटीन संश्लेषण का। राइबोसोम का मुख्य कार्य है प्रोटीन संश्लेषण।
प्रोटीन सिंथेसिस। और प्रोटीन संश्लेषण करने के कारण राइबोसोम को क्या कहा जाता है? कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री। कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। प्रोटीन फैक्ट्री। अथवा राइबोसोम को कोशिका की क्या कहते हैं? भट्टी भी कहते हैं। कोशिका की भट्टी। राइबोसोम को कोशिका का क्या कहते हैं? इंजन भी कहते हैं। पावर हाउस नहीं, यहाँ पर इंजन की बात हो रहा है। इंजन। कोशिका का शक्ति गृह कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को, जबकि इंजन कहते हैं प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं या भट्टी कहते हैं किसको? राइबोसोम को, क्योंकि राइबोसोम में क्या होता है? प्रोटीन का संश्लेषण होता है। राइबोसोम बना किसका होता है? आरएनए और प्रोटीन मिलकर के क्या बनाते हैं? राइबोसोम बनाते हैं। और राइबोसोम का खुद का निर्माण कहाँ होता है? राइबोसोम आरएनए और प्रोटीन का बना होता है। राइबोसोम की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? राइबोसोम कहाँ बनता है? केंद्रिका में। केंद्रिका या केंद्रक में पाई जाने वाली छोटी बिना झिल्ली वाली जो संरचना होती है केंद्रिका या न्यूक्लियोलस जिसको बोलते हैं, वहाँ पर किसका निर्माण होता है? राइबोसोम का। इसलिए केंद्रिका को क्या कहते हैं? राइबोसोम की फैक्ट्री कहते हैं। राइबोसोम की फैक्ट्री, केंद्रिका को कहते हैं राइबोसोम की फैक्ट्री। केंद्रिका में किसका निर्माण होता है? राइबोसोम का निर्माण होता है। और ऐसे एंजाइम जो राइबोसोम में पाए जाते हैं उन्हें कहते हैं राइबोजाइम। राइबोजाइम, राइबोजाइम क्या होता है? वे एंजाइम, वे एंजाइम जो राइबोसोम में पाए जाते हैं, राइबोसोम में पाए जाते हैं, उन्हें राइबोजाइम कहते हैं। राइबोसोम राइबोफेरिन प्रोटीन की सहायता से चिपका हुआ होता है, किससे? ईआर से। तो ये दो चार बातें महत्वपूर्ण है। राइबोसोम, राइबोसोम सबसे छोटा कोशिकांग है, ये झिल्ली रहित कोशिकांग है, इस पर कोई झिल्ली नहीं होगी क्योंकि ये सबसे छोटा है तो इस पे झिल्ली नहीं होती, झिल्ली रहित कोशिकांग है। राइबोसोम की खोज पैलेडे ने की थी, इन्हें पैलेडे पार्टिकल्स या पैलेडे कण भी कहते हैं। इनका मुख्य कार्य प्रोटीन संश्लेषण है। जिस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर राइबोसोम उपस्थित होते हैं उसे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहते हैं। राइबोसोम मैग्नीशियम आयन की सहायता से चिपके हुए होते हैं, दोनों उपइकाइयां राइबोसोम उपइकाइयों के रूप में पाया जाता है। स्तनधारियों के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर 55 एस राइबोसोम और यूकैरियोटिक जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसमें 70 एस राइबोसोम पाए जाते हैं। इनकी उपइकाइयां होती हैं प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक उपइकाइयां। जैसे प्रोकैरियोटिक में ये सत्तर एस राइबोसोम पाए जाते हैं, सेवेंटी एस। एस क्या है? स्वेडबर्ग यूनिट या सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट, जिसकी दो इकाइयां पचास और तीस, और यूकैरियोटिक में अस्सी एस, जिसकी दो इकाइयां साठ और चालीस। तो दो कोशिकांग हमने आज डिस्कस किए, आपको ठीक लगे होंगे। धन्यवाद।